कितना खुश है अब बात आती है मुख्य मंत्री की तो अगला सवाल है मुख्य मंत्री के कामकाज से उत्तर प्रदेश की जनता कितनी संतुष्ट है कितनी खुश है ये सवाल भी हमने अपने जनता से पूछा है और इसका जवाब क्या है ये भी हम अपने दर्शकों के सामने बड़ा एहम सवाल है कि जो व्यत्तिकत तोर पर बतौर मुख्यमंत्री योगी अदित्यनात के काम काज को लोग किस तरह से आंक रहे हैं तो यह जवाब अब आपके सामने हैं तो आप यह जवाब देखिए कि बहुत संतुष्ट 46 फिसद लोगों का कहना है कि वो बहुत संतुष्ट नहीं है 32.09 फिसद लोग ऐसे हैं जिनका कहना है कि वो संतुष्ट नहीं है और जो कह नहीं सकते 0.09 फिसद लोग ऐसे हैं जो कह रहे हैं कि साथ हम कह नहीं सकते यानि बहुत संतुष्ट का आंकड़ा भी हमने आपको दिखाया और अगर बहुत संतुष्ट और संतुष्ट के आंकड़े को जोड़ दे तो सरसत दश्मलव साथ पिस सदी और संतुष्ट नहीं 32 दश्मलव नौफ पिस सदी ये भी अपने आप में बढ़ांतर है जल्दी से प्रदीप जी का रुख करेंगे उससे पहले हम सीधा अवधेश के पास चलेंगे अवधेश क्या बड़ी खबर आपके पास जंता बड़े पैमाने पर संतुष्ट हैं उनके कावकाद से संतुष्ट हैं बल्कुल प्रदीप जी का रूख करेंगे प्रदीप जी क्या कहना आपका सबकी राय हैं संतुष्ट हैं संतुष्ट हैं कम संतुष्ट हैं ये राय राय व्यक्त करने में लोगों ने कोता ही नहीं किये एक बात दूसरी बात लगिना purity को तो मुख्यमंतरी के प्रदेश की संतम प्रदेश रूप से और सरकार के तो यह संकट के समय में जब लोगों को बहुत मुझे नहीं लगता कि किसी परिवार को पिछले दस वीज पचीज साल में इस तरह की कभी परिशानी का सामना करना पड़ा होगा तब यह आकड़ा आना यह सरकार के लिए बड़ी रहात की बात है बलकुर प्रतीब जी बड़े खुबसूरती से आपने इसको डिकोड कर बड़ा इंटरस्टिंग आपने बात करी कि ऐसे लोग ना के बराबर है जो जो कोई राए ही नहीं रखते हैं हर व्यक्ति की राय है उत्तर प्रदेश में बुख्यमंद्री योगी अधित्यनात को लेक खुद मुख्यमंद्री योगी आदित्यनात को भी नहीं होगा कि इस तरह का मूड उत्तर प्रदेश का हो सकता है इस महाविपदा में और लांचन इतने लगे उसके बावजूद तो मैं यह कह सकता हूं कि सरकार का परफार्मेंस और व्यक्ति यानि मुख्यमंद्री का पर अची क्या है अगला सवाल बिल्कुल देखी अभी तक हमने पूछ